स्वागत है आप सभी का Tarun India Institute के इस यूट्यूब चैनल में, जहां हम लोग बात करते हैं Computer और उससे जुड़ी जानकारियों के बारे में। तो bihar STET प्रिपरेशन के लिए अब तक हमने कई सारे टॉपिक्स कवर किए हैं और सिलेबस के बारे में अगर हम बात करें तो बहुत सारा अभी बाकी है। तो फिलहाल आज हम लोग बात करने वाले हैं डिजिटल लॉजिक सेक्शन के आस्काई वैल्यू के बारे में। आखिर क्या है ये आस्काई वैल्यू और Computer में इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है। तो चलिए खुद को खुद से थोड़ा और बेहतर बनाते हैं। तो ये जो हमारा आस्काई वैल्यू है, ये फुल फॉर्म होता है American standard code of information interchange. इसकी कहानी बहुत ही दिलचस्प है। इसमें क्या है कि सबसे पहली बात, Computer system जो है वो जीरोस और वंस पे चलता है। अब जीरोस और वंस का मतलब है कि वो हर डेटा को जीरो और वन में कन्वर्ट करेगा। इसकी कहानी जो है मैंने आपको फंडामेंटल्स में बता रखी है कि कैसे सिस्टम में हमारा डेटा जो है स्टोर होता है। तो आप फंडामेंटल के सेक्शन में जा करके आप इसे चेक कर सकते हैं, जीरो और वन क्या है, आखिर ये कैसे स्टोर किया जाता है Computer system में। तो मेन मोटो जो है हमारा वो है आस्काई वैल्यू को समझना कि आखिर इसकी ज़रूरत हमें क्यों पड़ी। तो सीधी सी बात है कि नंबर्स को हम जीरो और वन में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। नंबर्स हमारे जीरो और वन में रिप्रेजेंट हो जाएंगे। हमने अब तक कई सारे वीडियोस में देखा कैसे हम किसी भी नंबर को बाइनरी में, ऑक्टल में, हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट कर पाते हैं। लेकिन क्या होगा जब हम कैरेक्टर्स को कन्वर्ट करना चाहें, जैसे कि ए, इसको हम बाइनरी में कन्वर्ट करना चाहते हैं। बाइनरी में कन्वर्ट नहीं होगा तो वो जीरो और वन में कैसे जाएगा? बाइनरी का मतलब ये जीरो और वन, और Computer system जो है वो हर चीज जीरोस और वंस के फॉर्मेट में स्टोर करता है। तो ये बहुत ही गंभीर मुद्दा है कि आखिर कैरेक्टर्स को हम कैसे Computer system में स्टोर करेंगे, कैसे हमारे कीबोर्ड पे जब हम ए बटन दबाते हैं तो वो हमारे सिस्टम पे रिप्रेजेंट हो जाता है ए, जबकि सिस्टम जीरो और वन पे चलता है। और हमने तो सिर्फ नंबर्स को कन्वर्ट करना सीखा जीरो और वन में, तो टेक्स्ट को हम कैसे नंबर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं? ये प्रॉब्लम जब पूरी दुनिया के सामने आई तो नाइनटीन सिक्सटीज़ के टाइम पे, उस वक्त जब कन्वर्जन हो रहा था और टेक्स्ट के कन्वर्जन में जब बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने लगी, तो एक एनकोडिंग टेक्निक आई उसी वक्त 64-65 के आसपास। जो एनकोडिंग टेक्निक है हमारी आस्काई वैल्यू। ये एनकोडिंग है, मतलब इंग्लिश में अल्फाबेट इंग्लिश में अल्फाबेट्स होते हैं 26, और उन सभी 26 को एक स्पेसिफिक नंबर में एनकोड कर दिया गया।
इसके साथ ही साथ और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कीबोर्ड में हमारे नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर्स होते हैं, जैसे टैब की, ये सब प्रिंट नहीं होता है। फिर सी टी आर एल, ये सब प्रिंट नहीं होता है, ये बस इनका फंक्शंस है, ये सब सिर्फ काम करते हैं। ए एल टी बटन, फिर बैक स्पेस, ये सारे वो बटन्स हैं जो फंक्शनेबल हैं पर प्रिंटेबल नहीं है, नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर्स, ये सब प्रिंट नहीं होते हैं। अब इनको भी हमें सिस्टम में स्टोर तो करना है, तो इसके लिए एक American standard code of information interchange, एक नया स्टैंडर्ड लाया गया जो कैरेक्टर, कोई भी कैरेक्टर हो उसे नंबर में एनकोड करके रखेगा और फिर उस नंबर को हम बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे। तो हो गया हमारा काम, हमें तो बाइनरी चाहिए था। तो अब हमारे पास जब कैरेक्टर का एक स्पेसिफाइड नंबर है, एक स्टैंडर्ड नंबर है, ऐसा नंबर जो पूरी दुनिया मानेगी, तो हम उस नंबर को फिर बाइनरी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से आस्काई वैल्यू का जो है वो फॉर्मेशन हुआ कि एक स्टैंडर्ड कोड हम बनाते हैं जो किसी भी कैरेक्टर को, किसी भी नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर को, इस तरह के जितने भी नंबर्स हैं कीबोर्ड पे अवेलेबल, उन सबको हम कैसे किसी नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं और नंबर से फिर बाइनरी में कन्वर्ट करना हमारा आसान हो जाएगा। तो computer system में वो सारे डेटा भी ट्रैवल कर पाएंगे। जैसे हमने सी टी आर एल की दबाया और हमारे सिस्टम को एक सिग्नल गया, कैसा सिग्नल? तो बाइनरी में गया। तो पहले कंट्रोल को यानी सी टी आर एल को कन्वर्ट किया गया नंबर में, नंबर को कन्वर्ट किया गया बाइनरी में, और फिर वो बाइनरी चार्ज के रूप में हमारे वायर से सीपीयू तक गया, फिर सीपीयू से होते हुए हमारे मॉनिटर तक गया, और फिर हमें पता चला कि अच्छा हमने कंट्रोल की दबाया है। इसी तरह से बैक स्पेस, बैक स्पेस का भी कोई ना कोई आस्काई नंबर होगा। तो जैसे ही हम बैक स्पेस दबाते हैं, कीबोर्ड वो सिग्नल आस्काई वैल्यू में कन्वर्ट करता है जो कि एक नॉर्मल नंबर है, डिजिट है, और उस डिजिट को फिर हमारा कीबोर्ड ही सिग्नल में कन्वर्ट करता है, यानी जीरो और वन के फॉर्मेट में। फिर वो सीपीयू के पास जाता है और सीपीयू से होते हुए हमारे आगे के प्रोसेस में फॉलो कर जाता है। तो ये है आपके सामने आस्काई टेबल, जो कि जितने भी हमारे कैरेक्टर्स होते हैं, जो भी स्पेशल कैरेक्टर हैं, जैसे कि कोई नंबर हो गया या फिर कोई non printable character, control, alt, back space, enter, इन सभी की का एक कोड एनकोड किया गया है आस्काई वैल्यू के रूप में। ये है आपका वो डेसिमल आस्काई वैल्यू और ये रहा आपका वो सिंबल। example के लिए अगर आप देखें तो यहाँ पे आ, और नीचे यहाँ अलग-अलग तरह के स्पेशल कैरेक्टर्स दिए हुए हैं, और इन सभी स्पेशल कैरेक्टर्स को बाइनरी में कन्वर्ट करना मुश्किल है, इस वजह से इनका एक डेसिमल नंबर स्टैंडर्ड कोड दिया हुआ है, आस्काई कोड 37। अब इस 37 को आप बाइनरी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सिस्टम इस तरह से हमारे सभी स्पेशल कैरेक्टर्स को, यहाँ तक कि जो भी टेक्सचुअल फॉर्मेट होते हैं उन सबको कन्वर्ट करता है। जैसे कि कैपिटल ए, इसका जो है आस्की वैल्यू है 65, और 65 को कन्वर्ट करना आपने बाइनरी में सीखा है, तो सिस्टम में ये इस तरह से DATA को ट्रैवल करता है। तो जैसे ही हमारे पूरे सोसाइटी वर्ल्ड में आस्की वैल्यू आया तो हमारा DATA इंटरचेंज जो है, DATA ट्रांसफरिंग, DATA को एक जगह से दूसरी जगह करना बहुत ही आसान हो गया, क्योंकि वहाँ फिर टेक्सचुअल फॉर्मेट में भी DATA ट्रैवल करने लग गया। स्मॉल ए के लिए होता है 97, इसी तरह से जो हमारा डिलीट की है उसका है 127, इसी तरह से और भी जो बहुत सारे कीज़ हैं, बहुत सारे स्पेशल कैरेक्टर्स हैं जिनका आपको आस्की वैल्यू जो है यहाँ इस वेबसाइट पे मिल जाएगा। यहाँ तक कि बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, आप उन पर भी देख सकते हैं। तो सबका याद करने का सबको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस आपकी ज़रूरत की चीज़ें याद होनी चाहिए। कीबोर्ड है, कीबोर्ड पे हमने टाइप किया ए, तो ए कैपिटल ए पहले कन्वर्ट होगा हमारे आस्की वैल्यू, आस्की वैल्यू कितना है ए का, ए का आस्की वैल्यू है सिक्सटी फाइव, तो जो सिक्सटी फाइव में कन्वर्ट होगा, तो सिक्सटी फाइव में कन्वर्ट करने के बाद हम इसे बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे और वो जो बाइनरी होगा वो वायर के थ्रू ट्रैवल करेगा हमारे सीपीयू तक, और फिर वो सीपीयू जो है उस ए को ट्रांसफर कर देगा हमारे मॉनिटर में। तो इस तरह से हम कीबोर्ड से जो भी चीज़ टाइप करेंगे वो वायर के थ्रू बाइनरी में ट्रैवल करेगा और हमारे जो भी डेस्टिनेशन है वहाँ तक पहुँच जाएगा। तो आज का वैल्यू Computer system में बहुत ही मायने रखता है, क्योंकि नंबर्स को बाइनरी में कन्वर्ट करना बहुत आसान है, तो टेक्स्ट को कन्वर्ट करने के लिए पूरी दुनिया ने एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट बनाया आस्की वैल्यू, जो हर कैरेक्टर को, चाहे वो स्पेशल कैरेक्टर हो, नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर हो या फिर अल्फाबेटिकल कैरेक्टर हो, इन सबको कन्वर्ट करता है एक स्पेसिफाइड नंबर में, और नंबर्स को फिर हम बाइनरी में कन्वर्ट कर देते हैं ताकि वो सिस्टम में ट्रैवल यहाँ से वहाँ कर सके। तो ये है हमारा आस्की वैल्यू। और हाँ, एक बहुत ही खास बात है कि ये जो हमारा आस्की वैल्यू होता है, इसके जो कैरेक्टर सेट होते हैं वो टोटल ज़ीरो टू वन ट्वेंटी सेवन होते हैं। मतलब जो टोटल कैरेक्टर्स आपको मिलेंगे वो वन ट्वेंटी एट तक मिलेंगे। वन ट्वेंटी एट कैरेक्टर्स होते हैं हमारे आस्की वैल्यू के अंदर। हो सकता है कि अब बहुत सारा बढ़ गया होगा, क्योंकि बहुत सारे स्पेशल कैरेक्टर्स अब और आने लग गए हैं, तो काफ़ी दिनों से इन चीज़ों में बढ़ोतरी होती गई है। तो ये बहुत ही पुराना DATA है वन ट्वेंटी एट कैरेक्टर्स, और हो सकता है कि अभी और भी ज़्यादा DATA जो है इसमें मौजूद हो। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। खुद को खुद से बेहतर बनाते रहिए। धन्यवाद।